नमस्कार पुस्टोगाते आपका रेपोटर लाइब देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ शीवम सोनी रेपोटर लाइब मैं आपको दिन भर के तर्माम महत्तपूर खबरों के बारे में बताएंगे तो शुरुआत करते हैं रेपोटर लाइब की और पहली और सबसे महत्तपूर खबर बीबीसी के दिल्ली और मुंबई स्थित ऑफिस पर आईटी की छापे मारी हुई है और इस खबर के तमाम तरह के सियासी मैने भी निकाले जा रहे हैं इस खबर पर जदा ब्रिट्स देर हमारे से होगी धीर राश्पूर इंकम टेक्स डिपार्टमेंट ने आज बीबीसी के दफ्तरों पर चापे मारी कारवाई की आपको बता दें के दफ्तरों पर चापे मारी की कारवाई हुई वहाँ पर इंकम टेक्स डिपार्टमेंट ने पहुँच करके दफ्तर को सील किया इसके साथी वहाँ पर जो भी क किया और यह बताया जा रहा है कि यह कारवाई जो हुई है इसमें इसके पीछे जो है वो इंटरनेशनल कर का मामला है इंटरनेशनल करके मामले में कुछ गड़वडी की सूचना थी इंकम टेक्स डिबाटमेंट को जिसके बाद उन्होंने इस कारवाई को अंजाम दिया आपको बता दे के आईटी की यह रेड जो पड़ी है यह दिल्ली और मुंबई दो जगहों पर आईटी ने छापे बार कारवाई की है जहां पर पहुंच करके आईटी ने जो है सबसे प मामले की च शुरू कर दीए बहुंच की दिनोंने बीर सब्सकों कि पहिंसे ऐसे गोसीत आपात्ज कार्वाई के है और प्रूच की मैधा काड़े सब्सक्राइए वह लिक्तार पर निडकर पही हो रही है वह आपको बतादे हैं पिवाइब यूजे ने चूनावी खोष्णापत्र Всёक्तारी है अर इस खोष्णापत्र सेवादी है जारी किया है और इसको ठास बतार हमारी कैसे होगी नितिन चोथरी नागालेंड की साथ सीटों पे होने वाले विदान सावा से चुनावों को देखते हो 27 फरवरी को चुनाव होना है तो उसके नतीजे हैं दो मार्च को आएंगे आज से भारती जनता पाइटी के राष्ट एदक जेपी नड़ा दो दिवस्ये दोरे और नगालेंड के दोरेंड पे रहेंगे नागालेंड चुनाव के लिए घोषना पत्र जारी कर दिया पाइटि के मीडिया परमुक अनील बल्यूनि को अनील करेंगे उन्होंने बताया कि जेपी नड़ा 14 फरवरी को एक संयुक्त रेली में भाग लेंगे इसके रेली में नागलेंड के मुख्यमंतरी नुपूर्स रियो और मुख्यमंतरी बाइपेटेन और प्रदेश बीजेपी अद्दक तमेजन इमना अलग-अलग भी मौजूद रहेंगे नागलेंड की साथ बिदान सवा सीटों पे चुनाव होने के लिए तैयारी हो गए तो 27 फरवरी को इस पे बोटिंग होंगी जिसका नतीजा दो मार्च को आएगा लेकिन उसके बाद जिस तरीके से पाइटी के राश्टेदिक जेपी नड़ा दो दिवस्य दोरे पे हैं तो देखते हुए बाहरते जनता पाइटी ने अभी से कमर कसनी चालू कर दी है जिस तर आज पाइटी के प्रदेश अद्धिक तमामों मुख्य मंत्री जो है पाइटी के राश्टेदिक जेपी नड़ा के साथ रहेंगे और बाइटी के लिए बोट मांगी जाएगी कैमरा मैन निकांद के साथ मैंने तिन चौधरी इंडिया वॉईश उत्रप्रदेश की राज़ताएं लखनों में योगी स्तरकार की महत्पूर कैबिनेट बैटक हुई और इस बैटक में तेरे एहम प्रस्ताव रखे गए खबर पर जदा ब्रिट्स देरे हैं हमारे सेहोगी अखरन प्रताफ शाही की रिपोर्ट को संस्तुती देगी और इसके अलावा संविदा कर्मियों जो विग्यापन आधार भरती संविदा कर्मियों को साथ में वेतनमान का लाब देने के प्रस्ताव पास कर दिये गया है और इसमें राज सरकार पर 29 करूर का व्याइभार आएगा इसके अलावा लैब टेक्निशन पद हे तू परिशद का गठन जो किये जाने का प्रस्ताव लाया गया था वो भी पास कर दिया गया है जो एहम है उनमें से पियम मित्र योजना के तहत टेक्स्टाइल्स पार्क स्थापना और भूमी हस्तांतरन प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है साथ ही भारत सरकार के सहयोग की इस योजना में हरदोई में 269.9 एकड लखनों में 903.7 एकड और 1162 एकड में से 1000 एकड भूमी नेशोलक हत करगा एवं बस्त द्योक को स्तांतरिक करने का प्रस्ताव पास हुआ है और साथ में विधान सभास सत्र है तो 20 फरवरी को विधान मंडल के दोनों सद्रों में संयोग तुरूप से राजजपाल का अभिभाशन किया जाएगा और इसको लेके भी प्रस्ताव पास कर दिया गया है मान्य विधायकों और निधन की जो सूचना है उसके निर्देश अगले दिन यानी 21 फरवरी को पढ़े जाएंगे तो यह पूरा जो आज का जो कैबिनेट का प्रस्ताव है उनमें काफी एहम फैसले लिए गए हैं इसके अलाबा अब राजय सरकार का सारा फोकस जो है वो आने वाले वक्त में कैबिनेट मंत्रियों को जो कैबिनेट की मीटिंग है वो अलग-अलग जिलों में कराने पर भी है तो कुल मिलाके ये कि योगी सरकार अब सिर्फ लखनों की चोहदी में कैबिनेट मीटिंग नहीं करना चाहेगी बलकी जमीन पर उतरते हुए अलग अलग जिनों में कैबिनेट मीटिंग करती हुई भी नजर आने वाली है कैमराबन सुभाज चंद्रा के साथ अकन्पताप शाही इंडिया वायस लखनो कैंद्री ग्रीमंत्री अमिच शाह ने एक नीजी एजनसी की इंटर्विव में कई एहम मुद्दों पर बाचित की उन्होंने राहूल गांदी की भारत जड़ो यात्रा को लेकर कहा कि यात्रा को कितना जन समर्थन प्राप्त हुआ है यह तो अगले तीन राज्ये के चुनाब में पता चल लाएंगे क्या राहूल गांदी पीम फेस के उमिद्वार होंगी या नहीं होगी क्या कॉंग्रेस मुख्य अभी पक्षिदल 24 में होगी या नहीं होगी इस पर उन्होंने कहा कि यह अभी विधान समर्थ चुनाब जो नौराज्ये में होने वाले हैं उनसे पता चल लागा वहीं उन्होंने क्या है प्रियागराज हेंगल बतारे हमारे से होगी तो इस तरीके से चार्टेट प्लान को नहीं उतनने की इजाज़त दी गई थी तो उस पो देखते हो कार्यकरताओं में काफी नाराज़गी देखने को मिल रही है कॉंग्रेश के कार्यकरताओं ने आरोप लगा गए जिस राहुल गांदी ने मंगलवार को उत्रप्रदेश इस्तिक प्रियागराज के दोरे पर आने वाले थे लेकिन इससे पहले ही सौमार को उनका दोरा रद किया कर दिया गया था। इसके बाद राज्य मगीजेपी और कॉंग्रेस के बीच फिर से जोवानी जंक तेज हो गई है। जो रविया वो दिखाने में काम्याब हो रही है। और हर्याणा पॉलिस को ग्रेह मंतरी ने राश्टपती निशान सापा। ग्रेह मंतरी ने कहा कि ये उनके लिए भी गौरब का पल है। पुलिस को धाकड पुलिस की संग्या दी जाती है और उन्होंने यहाँ पर जो वीर पुलिस के शहीद थे उनकी शहादत को नमन किया केंद्रिय मंत्री अमिशाह ने कहा हर्याणा में 29 साइबर थाने और सैंक्रो साइबर डेस्क स्थापित हैं ये किसी भी राज्ये के लिए गौरफशाली बात है उन्होंने कहा CC, TNS और IOCJS दोनों विशे में पूरे देश में हर्याणा पुलिस को संबान मिल चुका है तो हर्याणा पुलिस को केंद्रिय ग्रहमंत्री अमिशाह ने आज रास्टपती निशान सौपा है जिसके लिए वो खर्णाल पहुँचे थे पुलवामा की आतनंकी घटना जिस दिन पुलवामा में आतनंकियों ने अटेक किया था खबर पर जदा अपडेट्स दे रहे हैं हमारे सेयों की दिन का लानत 14 फरवरी को यूँ तो लोग वैलेंटाइन डे मनाते हैं लेकिन 4 साल पहले यानि कि 2019 14 फरवरी के बाद से लोग इसे ब्लैक डेई यानि काला दिवस के रूप में मनाते हैं बता दे कि 2019 में 14 फरवरी को जम्मू कास्मीर के पुलवामा में 40 जवानों की सहाधत हुई थी कि बरसी पर प्रहान मंत्री जरहीं अमदी ने टुट कर स्राधांचली अरपित कि अन्होंने कहा कि हम उनके सरवोच बलिदान का श्वागत करते हैं वहीं उन्होंने यह भी कहा कि उनके बलिदान से हम प्रेडित होकर देश के विकास की भावना की उगर बढ़ते हैं वहीं एक ओर्ध कॉंग्रेस ने तादि विज्या सिंग ने आज पुल्वामा की बरसी पे आज सवाल खड़े कि और ऐसा क्या हुआ कि एरक्राफ्ट से हनुमांजे के पोश्टर को गैप कर दिया क्या बतारी हमारी से होगी पूछा अचाँ सोंबार को बैंगलूरू में एरो इंडिया दो हजार ते ही स्काउट घाटन हुआ एशिया के सबसे बड़े एरशो में देश मिनर में एरक्राफ्ट और अन्य डिफेंस की मॉडल पेश किये गए इस एरशो में एक एरक्राफ्ट ने सबका ध्यान अपनी तरफ कीचा इस एरक्राफ्ट की खास बात ये थी कि इसको विक्सित किया था हेल यानि हिंदुस्तान एरो नाटेक्स लिमिटेड ने और इस एरक्राफ्ट की टेल पर बजरंग बली यानि हनुमान जी की तस्वीर बनी थी जिसके चलते इस एर्क्राफ ने सबका ध्यान अपनी तरफ खीचा वही आज अपडेट मिल रही है कि हेल ने एर्क्राफ्ट से बजरंग वली की तस्वीर को हटा लिया था सोशल मीडिया पर इसका काफी विरोध देखने को मिला था जिसके बाद H.E.L. ने एरक्राफ्ट से बरजंग वली की तस्वीर को हटा लिया है सुमवार को एरशो का उद्धाटन प्रधान मंतरी नरेंद मूदी ने किया इस एरशो का जो मकसद है वो टेक्निलोजी के साथ साथ देश में जो निर्मित एरक्राफ्ट्स है यानि की मेक इन इंडिया मिशन को प्रमोट करना है क्यामरा मैन शैंकी के साथ मैं पूझा जा जारकंड के मुख्यमंतरी हेमन सोरे ने एक बार फिर से केंद सरकार और बीजेपी को घेरा है जिस तरीके से अपने जोहार यात्रा के दोरान उन्होंने कई बातों का जिक्र किया है उसमें सबसे बड़ी बात दिखने को मिल रही थी उसमें ये कहा जा रहा था कि किस तरीके से राज्य में महंगाई बे बढ़ोतरी हुई है और सरकार कहीं ने कहीं केंदर की जो सरकार है वो उस पर ध्यान नहीं दे रही है और साथी साथ उन्होंने कहा है कि राज्य में जो सरकार उनकी चल रही है उसको बार बार गिराने की कोसिस की जा रही थी इसमें केंद सरकार और बीजेपी दोनों के लोग कहीं न कहीं सामिल होने की बात पूलने कही है जिस तरीके से मुख्य मंतरी हेमंद सुरेन मुखर होते जा रहे हैं और साफ तोर पे इस बार कई तंज भी कसा है खास करके केंद सरकार और बीजेपी पर और साफ तोर पर उनके घारकरम के दौरान जिस तरीके से लोगों के सामने मुख्यमंत्री ने अपनी बात रखने की कोशिश की है उससे साफ है कि राजजी में जिस तरीके से हालात है उसका सीधा सीधा लाब मुख्यमंत्री हेमन्सोरें उठाना चाहते हैं राजजी सरकार की बात की जाए तो निश्चित तोर पे जोहार यात्रा के तोरान मुक्यमंतरी जहां सरकार की तमाम योजनाओं को लेकर जनता के बीच पहुँचने की कोसिस कर रहे हैं वही कई ऐसे मुद्धे हैं जिसको लोग लेकर कहा जा सकता है कि राजियतिक लाप भी लेने की कोसिस की जा रही है ऐसे में मुख्यमंत्री के तरफ से इस तरह की बयानों की कई माइने भी लगाया जा रहे हैं और हो सकता है कि आने वाले समय में जिस तरीके से 2024 के चुनाओं होने हैं इसमें लोक सभा के बेचुनाओं हुए और राज्यमे विधान सभा के बेचुनाओं होने हैं तब कहीं ने कहीं इस तरह की बातें जब सामने आ रही हैं तो कहीं इसका सीधे सीधे माइने लगाया जा रहा है कि मुख्यमंतरी हेमन सोरें जहां अपनी सरकार को बेहतर करने की कोशिज में लगे हैं वहीं जनता के सामने जाकर केंदर सरकार और खास करके बीजेपी की उन त अधर यूपे के कानपूरत यहाद से कैसा मामला सामने आया है जिसे से इंस्ताइनत शर्मसार हो गई है खबर पर ज़रा अपडेट्स देरे हैं हमारे सोगी राम दिक्षित अवेट कपजा हटाने गई टीम पर जोपड़ी में आग लगा देने और आग से मावेटी की जिन्दा जलकर मौत हो जाने का गंबीर आरूफ है कानपूर्दिहात के रूरा थाना छेत के मड़ूली गाउं में राजस की एक सैयुक्ष टीम बनाएगी जिसमें लेकपाल, तैसिलदार, SDM और पुलिस के अधकारी सनलिप्त होकर एक गाउं मड़ूली पहुँचे जहां पर गरीब सिवन दिक्षित के जो कबज़े को ढ़ाने पहुँचे थे, गाउं में पहुँचते ही टीम ने जोपड़ी को गिरा दिया, पर जिनों का वहीं आरूप है कि SDM और गाउं के कुछ दवंगों ने मिलकर जोपड़ी में आग लगा दी, आग लगने के कारण मा और बहन अंदर जुलस गई, जुलस ने सुनकी मौत हो गई मामला जब संग्यान में आया, तो कानपूर नगर के मंडला युक्त राज सेखर और ADG आलोग सिंग मौके पर पहुँच गए और मौके पर पर परजिनों को सम्मेदनाई ब्यक्त की, परजिनों से बात कर डैड बोडी को सुरक्षित इस्तान दिया और वही परजिनों ने उनके अस्वासन पर संतुष्ट ना होते हुए गंबीर आरोप लगाए और मुखमंत्री की आने की मंग कही है वही परजिनों से परवार लगातार नाखुच देखा जा रहा है और लगातार कई मांगों के लेकर अड़ा है कानपुर्दिहाथ से राम Δिक शित इंडिया बोईस यूपे के अमरोहा की जंगल में पेड पर एक लाश टंगी होने से हड़कम मच गया ख़वर पर जञ़ा जानकरी तरे हमारे से होगी मह 창ंद इमरार अम्रोहा में जंगल में सीसम के पेल पर युवक का शव लटका मिलने से शेत्र में पूरी तरहां से हड़कम मच गया वहीं सारे मामले में सूचना पाकर मोके पर पहुंची पुलिस ने कट नेस्तल का जाय जलिया पूरा मामला अम्रोहा जनपत के हसनपुर कोतवाली शेत्र के गाउं सिरसा गूजर का है जहां पर रुखालू निवासी राजेंदर का शव गाउं के ही पेल पर जंगल में लटका मिला जहां पर शीसम की पेड़ पर उसका शाओ लटका मिलने से शेतर में हरका मज्या वहीं इस्थाने लोगों को जब शाओ दिखा तो उन्होंने इसकी सूचना पुलिस को दी जिसके बाद पुलिस ने मोका मुएना करते हुए वहाँ पर पर परीजिनों को इसकी जन करें दी जि के बाद पुलिस सारे पहलों पर जांच कर रहे हैं जांच के बाद अगरिम कारवाई करने की बात कही है हम रहाँ से इंडिया वोईश के लिए मुहम्मद इम्रानी की लिपोर्ट जिले में तेज रफ्तार का कहर लगातार देखने को मिल आए आपको बता दें जिले की डियम माला स्री वास्तों के द्वारा हाल में ही सड़क तुरच्छा सब्ता मनाया गया था और लोगों को जगे-जगे कैम्प लगाकर जागरूग भी किया गया था लेकिन इसका कोई असर राइवरेली जिले में नहीं देखने को मिल आया है लगातार सबक हाथ से हो रहे हैं और लोग इसका सिकार हो रहे है आपको बता दें ताजा मामला राइवरेली जिले के धदोखर खाना छेथ के दरिया पुर्चोराहिक आया है जहां आमने सामने की चक्कर में तीन लोग गंभीर रोग से गायल हो गए और अस्थानी लोगों की सूचना पर एंबुलेंस के द्वारा उन्हें जिला अस्पताल भरती कराया गया जहां उनका इलाज चला है वहां मौजूड डाक्टर के द्वारा बताया गया है कि तीनों लोगों की हलत नाजुक बनी हुई है और उनका इलाज जारी है हलाकि लगातार इस तरह के हास्तों को देखते हुए अस्थानी प्रशाशन लगातार लोगों को जागरो कर रहा है और बता रहा है कि किस तरह से सड़क सुरच्छा के नियम होते हैं और किस तरह से सड़कों पर चलना चाहिए लेकिन अब कारण क्या है किस तरह से लोग लगातार इसके सिकार हो रहे हैं कहीं न कहीं इस प्रकार की घटनाय सामने आती हैं और लोग इसका सिकार होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं राजु तीवारी इंडिया वाइश जाग पूरी हो चुकी है प्रसासन भही अपनी पूरी तयारियों में जुटा हुआ है आपको बता दें कि ये बदायों जिले के कस्वा दातागज में भी तयारियों को लेकर कल इस्पेक्टर सौरफ सिंग ने सभी विध्यालों में पहुंचे पेपरों की जानकारी ली बहीं उन तब गंबीर धारां में मुकदमा दर्ज होगा और उसे जेल भी जाना पड़ेगा कैमरामैन सोहल के साथ सती सक्षिन है इंडियो वाइस का रखन की राजदानी देरादून में बीते रोज नौ फरबरी को हुए पत्तरवाजी का आरोपियों के वीडियो जारी हुए है ख़बर पर ज़्यदा अपडेट्स देने हमारे से होगी अब है के तुरा के तरब से उन सभी कि तरफ मिन यहां पर जारी कर दी गई है ऐसे मैं समझा जा सकता है कि आने वाले दिनों में पुलिस की तरफ से और सक्षिन कारवाई यहां पर की जाएगी क्योंकि राजधानी देरादून में जो बबाल यहां पर हुए था हुए खासता पर जो लगातार कारवई की बात यहां पर करी थी और अब उन सभी पथर बाजों की तस्मिर है पुलिस की तरफ से जाइग कर दी गए जिनों ने गजलता हुआ नजर आ रहा है योगी जी का बोल्डोजर अत्कमणकारियों के लिए कहड़ा रहा है उत्रप्रदेश की बात की जाए तो में पुरी जनपद में भी देर शाम रात जो कारवाई की गई है सदर अबुदिता शर्म अद्वारा और सियो सिटी और राजिस्च की टीम और नगरपाल का सभी सयुक्त रूप से कारवाई को अंजाम दिया गया है साड़े नौ वजे सदर अपनी टीम के साथ नधी जेल चौराहे इस्तित इसन नधी किनारे जो की निर्मार कर किया गया था उस पर सूचना भी मिली थी कि यह अवैद रूप से है मगर उसमें रात में लेंटर डानने की जो त्यारी की जा रही थी सदर एस्जीम ने उनको रोखने का प्रयास किया था नोटिस भी पहले दिया था मगर सदर एस्जीम की कारवाई से विल्कुल भी उनको कोई फर्क नहीं पड़ा और देर रात साड़े नौ बजे तकरीवन इस लिए हैं उनको भी नोटिस थमा चुकी है सदर एस्जीम और उन्होंने कह दिया है साब तोर से अगर आपने अपना अत्कमड स्वयम से नहीं अटाया तो आप पर भी घरों पर भी बुल्डोजर चलने के लिए तयार कड़ा है तो वहीं जिलातकारी हवनास प्रिसिन सिंग की जाएगी मैंटपुरी से इंडिया वाइस के लिए मुप्रिक अधर यूपी के बलिया में इलाज के दोरान महिला की मौत पार पर जिनों ने जमकर बाबाल कटा जिसके चलते शित्र में हड़कम की स्थिती बन गई खबर पर ज़रा जनकरी देने हमारे स्थियों की करोने इश्पांडे का एक मामला सामने आया है मैं आपको बता दू कि बाज़ी सामुदाइक स्थित्र में एक महिला का इलाज चल रहा था जहां पर इलाज के दोरान इसकी मुर्त हो गई अधिक्षक सामुदाइक स्थित्र पर जनों ने हंगामा खड़ा कर दिया पर जनों का कहना है कि मरीज को गलत इंजक्षन लगाया गया है जिसके वज़त से मरीज की मिर्द होई है और अधिक्षक से तुतूमा में और गाली गलोज मार पिट पे उतारू हो गए जिससे अधिक्षक वहां से भाग गए लेकिन वहां पर एक धर्मासिष्ट उस गुसाय पर जनों के चंगुल में फस गए जहां पर की अधिक्षक का एकाना है कि पर्मासिष्ट को पर जनों ने मारा पिटा मारने पिटने के बाद अधिक्षक ने वहां ठाने पर तहरीर दिया लेकिन तहरीर के बाद कोई करवाई नहीं होने को लेकरके अदिख्यक और साथ करमी सहीद तुरे हास्पिटल में सामजाइब सास्व 네가 में ताला बंद करके और धरना पर दर्शन पर बैटने के बाद, वहां पे धाना वहां पर पॉल्चा और थाना पलंचने के बाद वहाँ पे दो लोगों को गंभीर धराओं में नामजद किया और मुकदमा दर्ज किया और कुछ अन्य अज्जात को लेकर भी मुकदमा दर्ज किया उसके बावजूत ताला खुला और वहाँ पे जो बवस्ता है इलाज की बवस्ता है वो 104 रूक से चलने लगी सूबे की योगी शरकार ने गाउं की सफाई को लेकर बड़ा तोफा दिया है पतारे हमारे सेहिए सतीश योगी सरकार ने गाउं करें बड़ा तोफा दिया है बताते चलें इस्तिवह Rs. ह прест comes фак to find Tuesday इसी इने ने बताया है कि जो गाउन सोचाले ख 101 उन्हें सवाइम पंचात अधिकाई वित सर्बे करेंगे कि अपर प्र pendi वां हो रहे हैं जो सब्सक्राव प्रकेड जिस हिए स्चेट करा अगर में जोह-एक हम में इस खाहर हो चाहिए हुना रुटे जाएंगे और से नहीं नहीं हो रहे सरकार का उसमें पैसा लगा उवा था और वह नहीं आ रहे तो लेकार रहे हैं यह नहीं आदिस जारी रहे हैं और उन्हें बहुत जल्दी ठीकरा जाएगा कि इस पर पदेखिए कि अबाइब चिते सोचाले टूटे ओए हैं या किसकी जो है दरवाजे चूटे हुए या किसकी शीट घड़ा पड़े हैं नहीं चीक कर जाएगा मेरे सयोगी प्रांशाखुर साथ महसतीसी इंडिया वाइस न्यूज संबल और दिके साथ रिबोटर लाइम में इतना ही खबर लगाता है आप देखते रहें इंडिया वोईज